हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ganesh study point YouTube channel पे। तो देखिए दोस्तों, सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 बम्पर वैकेंसी 9000 प्लस पोस्टों पे जो निकली थी उसका पेपर आपके 1 से 13 जुलाई 2023 के मध्य में होने वाला है। तो 1 से 13 जुलाई वाला पेपर आपके लिए लेके आ चुका हूँ, जल्दी से इस पेपर को देख लीजिए। मॉडल टेस्ट पेपर का सेट वन अपने कवर करेंगे, ऐसा ही पेपर आएगा सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा दो हज़ार तेईस में। बिल्कुल सिलेक्शन निराले वाले प्रश्न आपके इस वीडियो में कवर कराऊंगा और मैं आपको गारंटी के साथ कहता हूँ, अगर आप हमारे डेली सभी वीडियो को अटेंड करते हैं तो इस बार आप सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा 2023 डेफिनेटली क्रैक कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को अपने शुरू करते हैं। वीडियो में ध्यान से अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि प्रथम जैन सभा का आयोजन कहाँ किया गया था। The first Jain assembly was organised at. तो प्रथम जैन सभा का जो आयोजन किया गया था वो पाटलिपुत्र में किया गया था। ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। देखिए दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में से किसी भी क्वेश्चन का राइट आंसर पता हो तो आप साथ साथ कमेंट बॉक्स में उन सभी क्वेश्चनों का राइट आंसर मेरे साथ कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और मैं एंड में वीडियो में सभी क्वेश्चनों के राइट आंसर चेक करूंगा और उन्हें लाइक भी करूंगा। तो सेकंड क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा घटक पारिस्थितिकी तंत्र का हिस्सा नहीं है। Which of the following component is not a part of the ecosystem. तो इनमें से कौन सा जो घटक है वो पारिस्थितिकी तंत्र का हिस्सा नहीं है? तो ये नहीं है सोइल, जो मिट्टी है वो पारिस्थितिकी तंत्र का हिस्सा नहीं है। शैवाल, प्लास्टिक, वर्षा, ये क्या है, पारिस्थितिकी तंत्र के हिस्से होते हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन बंगाल विभाजन के ठीक बाद हुआ था। Which of the following movements immediately followed the partition of Bengal. तो बंगाल विभाजन के ठीक बाद स्वदेशी आंदोलन हुआ था। Second number option will be the right answer और ये एग्जाम में मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन रहता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारत की सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी कौन सी है। भारत की जो सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है वो है आपके गोदावरी नदी। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है। Which one of the following is a marine national park. तो कौन सा एक समुद्री राष्ट्रीय उद्यान है? तो ये है आपके Gulf of Mannar. Correct answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य पंजाब से संबंधित है। Which of the following folk dance belongs to Punjab. तो देखिए दोस्तों, जो आपके गिद्दा नृत्य हैं ये पंजाब से संबंधित है। गिद्दा और भांगड़ा ये दोनों ही क्या है, पंजाब राज्य से रिलेटेड हैं। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है पोतगाह सिंधु घाटी सभ्यता के निम्नलिखित में से किस स्थान पे पाया गया। The dockyard was found in which of the following sites of Indus valley civilization. तो ये सिंधु घाटी सभ्यता के लोथल स्थान पे क्या पाया गया था। Second number option will be the right answer. अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत का अंतिम वायसराय कौन था। Who was the last viceroy of India. Last viceroy of India की बात करें तो वो थे आपके Lord Mountbatten. Correct answer option number third रहेगा इस क्वेश्चन का।
अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि परमाणु बम का जनक किसे माना जाता है? Who is regarded as the father of atomic bomb? Father of the atomic bomb ये कहा जाता है जे रॉबर्ट ओपनहाइमर को। Correct answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन पंजाब केसरी के नाम से प्रसिद्ध था? Who among the following was popular as Punjab Kesari? तो पंजाब केसरी के नाम से प्रसिद्ध थे Lala Lajpat Rai ji. Correct answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह, the largest planet in the solar system is. तो सौर मंडल में जो सबसे बड़ा ग्रह है वो आपके जुपिटर, जिसे बृहस्पति कहा जाता है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील कौन सी है? Which is the largest salt water lake in India? Largest salt water lake in India की अपने बात करें तो वो है ओडिशा में चिलिका झील। Second number option will be the right answer. देखिए दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि काफ़ी मेहनत से डेली आपके लिए वीडियो प्रिपेयर की जाती है। तो इस बात पे वीडियो को लाइक करना तो बनता है। वीडियो में टारगेट रखेंगे पूरे एक हज़ार प्लस लाइक्स कंप्लीट करने का, और एक हज़ार दोस्तों के बीच फटाफट से आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। तो इतनी मेहनत से आपके लिए वीडियो बनाते हैं तो इस बात पर वीडियो को लाइक और शेयर करना तो बनता है, फटाफट से कीजिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है ओडिशा में कोणार्क मंदिर निम्नलिखित राजाओं में से किसके द्वारा बनवाया गया था? Konark temple in Odisha was built by which of the following kings? तो ओडिशा में जो कोणार्क मंदिर है ये नरसिंह देवा प्रथम के द्वारा बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भगवत गीता को डैश द्वारा संकलित किया गया था। Bhagavad Gita was said to have been compiled by, इसे कंपाइल्ड किया गया था वेद व्यास जी के द्वारा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि हिमाचल प्रदेश की दूसरी राजधानी कौन सा शहर है? Which city is the second capital of Himachal Pradesh? Second capital of Himachal Pradesh कौन सी है? तो ये है आपके Dharamshala. Right answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है a better India a better world पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book a better India a better world? तो इस पुस्तक के लेखक हैं N R Narayan Murthy ji. Second number option इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? Which one of the following disease is caused by virus? तो वायरस के द्वारा यानी विषाणु के द्वारा कौन सा रोग होता है? तो ये होता है कॉमन कोल्ड जुकाम। Right answer option number second रहेगा इस क्वेश्चन का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है 1833 के चार्टर अधिनियम के प्रावधान के तहत भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन बना? Under the provision of charter act of 1833 वो became the first governor general of India. तो इस चार्टर अधिनियम के तहत first governor general of India कौन बने थे? तो ये बने थे Lord William Bentinck. Correct answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है वह वैज्ञानिक कौन थे जिन्होंने रक्त परिसंचरण की खोज की थी? Who was the scientist who discovered blood circulation? तो रक्त परिसंचरण की जो खोज की गई थी वो विलियम हार्वे के द्वारा की गई थी। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु नहीं है? Which among the following is not a metal? तो देखिए दोस्तों, जो सिलिकॉन है वो मेटल नहीं है, ये क्या एक सेमीकंडक्टर है, अर्धचालक है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है मोहनजोदड़ो किसके द्वारा खोजा गया था? Mohenjodaro was discovered by, तो मोहनजोदड़ो को खोजा गया था आर डी बनर्जी के द्वारा। Correct answer option number one रहेगा इस क्वेश्चन का। देखिए दोस्तों, अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से लाइक कर दीजिए और फटाफट से सभी दोस्तों के बीच वीडियो को पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि खालसा पंथ के संस्थापक कौन थे? वो was the founder of Khalsa Panth. Khalsa Panth के संस्थापक थे Guru Gobind Singh. Correct answer option number four रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि ग्रैंड स्लैम शब्द किसके साथ जुड़ा हुआ है? The term grand slam is associated with. तो ग्रैंड स्लैम जो शब्द है ये टेनिस के खेल के साथ जुड़ा हुआ है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से किस राज्य में दीपोर बील नामक रामसर वेटलैंड साइट है? Which of the following state has the Ramsar wetland site named Deepor Beel? तो ये आपके असम में स्थित है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है who is the father of immunology? Immunology के जनक कौन है? तो इम्यूनोलॉजी के जनक हैं Edward Jenner. Option number third आपका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है विद्युत शक्ति की इकाई है, the unit of electric power is. तो विद्युत शक्ति की इकाई क्या होती है? वाट होती है। विद्युत धारा की इकाई एम्पियर होती है। विद्युत विभवांतर की वोल्ट होती है। विद्युत आवेश की क्या होती है? कुलाम्ब होती है। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन का गठन डैश में किया गया था। इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन जिसे इसरो कहा जाता है, इसकी स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई थी 1969 में। आज का होमवर्क क्वेश्चन आपको बताना है कि इसरो का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे स्थित है, इसरो का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है। सभी साथ इस क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट करके जरूर बताएंगे। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारतीय संविधान में पहला संशोधन डैश में किया गया था। The first amendment to the Indian constitution was made in. तो भारतीय संविधान में जो पहला संशोधन है ये उन्नीस सौ इक्यावन में किया गया था। थर्ड नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा हमारे जीव मंडल का एक जैविक घटक है? Which of the following is a biotic component of our biosphere? तो कौन सा है? तो ये है आपके सूक्ष्म जीव। थर्ड नंबर ऑप्शन इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि डैश मानव शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है। Dash is the smallest gland in human body. Smallest gland in human body तो वो कौन सी है? तो ये है आपके पीनियल ग्लैंड, जिसे पीनियल ग्रंथि कहा जाता है। ये मानव शरीर की क्या सबसे छोटी ग्रंथि है। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है असहयोग आंदोलन डैश में शुरू हुआ। The non cooperation movement started in. असहयोग जो आंदोलन है इसकी शुरुआत 1920 में हुई थी। Right answer option number third रहेगा इस क्वेश्चन का। अगले क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि विश्व में मक्के का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? Which country is the largest producer of corn in the world? कौन सा है? तो वो है आपके संयुक्त राज्य अमेरिका। आज के इस शानदार वीडियो में हमने top most important question cover कर लिए हैं जो आपके सीआरपीएफ ट्रेड्समैन परीक्षा में डेफिनेटली पूछे जाएंगे। वीडियो को यहाँ तक देखा धन्यवाद। पसंद आई तो प्लीज़ लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा।